वैद्याज किचनसो में आप सबका स्वागत है आज हम बैगन का रायता बनाएंगे आज हमारे यहां गेश्ट आने वाले थे और घर पर बुंदी भी नहीं थी और ना खीरा था फ्रीज में बैगन रखा हुआ था तो सुचे चलो आज इसी का रायता बनाते हैं और इसकी रेसेपी भी हम आपके साथ सेयर करते हैं बैगन का रायता खाने में काफी स्वादिस्ट लगता है तो इसे ही आप अपने कीचन में एक बार जरू ट्राइब करें इसकी लिए हम एक बैगन लिये हैं इस अच्छे से धो लिये हैं अब इसे हम कट कर लेंगे मेरी रेसेपी आपको पसंद आये तो मेरे चैनल को लाइक, सेयर और सब्सक्राइब करें और ऐसे ही रेसेपी देखने के लिए मेरे चैनल से आप जूरे रहें अब बैगन कट चुका है तो इसमें हम आधा चमच नमक डालेंगे आधा चमच हल्दी डालेंगे और नमक अब हल्दी को बैगन में अच्छे से कोट कर लेंगे अब 5-10 मिनट के लिए इसे हम रख लेंगे अब हम 500 ग्राम दही लेंगे और इसे अच्छे से फेट लेंगे यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पिलीज जल्दी से सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियोज की नोटिफिकेशन आपको मिल सकें और आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है तो आपका तहे दिल से धन्यवाद अब बैगन को हम तेल में फ्राइब कर लेंगे चाहे तो आप इसे सेलो फ्राइब भी कर सकते हैं बैगन को हम फलट लेंगे इसे golden brown होने तक अच्छे से fry करेंगे और बैगन फ्राई हो चुका है तो इसे अब हम तेल से निकाल लेंगे इसे हम प्लेट में रख लेंगे अब बचे हुए बैगन को भी हम फ्राई कर लेंगे उमीद है बैगन का रायता की रेसिपी आपको पसंद आएगी पसंद आए तो कमेंट करके जरूर बताएं और इसे अगर आप ट्राई करें तो इसका टेस्ट आपको कैसा लगा वो भी कमेंट करके जरूर बताएं अब ये बैगन को भी हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे और ये अच्छे से फ्राई हो चुका है तो इसे हम तेल से निकाल लेंगे अब चलिए हम रायता बनाते हैं तो दही हम फेट के रख चुके हैं अब इसमें हम मसाले डालेंगे तो मसाले में हम नमक, काला नमक, चाट मसाला, भुना हुआ जीरा पाउडर और लालमिच पाउडर लिये हैं अब इसे दही में अच्छे से मीक्स करेंगे अब दही में हम एक चमल चीनी डालेंगे इसे रायते का टेस्ट और भी बढ़ जाता है अब इसे अच्छे से फेट लेंगे अब दही में हम फ्राय किया हुआ बैगन डाल देंगे अब दही में हम बैगन को अच्छे से मीक्स कर लेंगे अब रायता अप में हम तड़का लगाएंगे तड़का के लिए हम सरसू का तेल लेंगे तेल को हम अच्छे से गरम होने देंगे तेल अच्छे से गरम हो चुका है तो इसमें हम सुखी लाल मिर्च दो डालेंगे एक चमच हम सरसू डालेंगे अब सरसू अच्छे से तड़क चुका है तो इसमें दो पिंच हम हिंग डालेंगे अब रायते में हम तड़का लगा देंगे कटी वी हरी धनिया पत्ती डाल देंगे और टेस्टी बैगन का रायता बनकर तयार है तो चलिए इसे अब हम बाल में सर्व करते हैं रायता की रेसिपी आपको पसंद आए तो चैनल को लाइक, सेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले और रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताए अब हम रायता को बाल में सर्व करते हैं टेस्टी बैगन का रायता आप इंजोई करें वीडियो पसंद आए तो लाइक, सेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले वीडियो देखने के लिए आपका तहे दिल से धन्नेवाद